Ajmer लोकसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार सांवरलाल जाट ने शुक्रवार को बजरंग मंडल के अंतर्गत आने वाले इलाकों में सघन जनसंपर्क कर भाजपा के पक्ष में वोट देने की अपील की। सांवरलाल जाट का काफिला जब लोहाखंड टेंपो स्टैंड पहुंचा तो कार्यकर्ताओं ने फूल मालाओं से लाद कर उन्हें जीत के लिए आश्वस्त किया। इसके बाद स्वामी कॉम्प्लेक्स के बाहर जाट का जिला प्रचार मंत्री कमल प्रकाश कृष्णानी, अल्पसंख्यक खेलकूद प्रकोष्ठ के फरीद खान सहित अन्य कार्यकर्ताओं ने पुष्प वर्षा और माल्यार्पण कर उनका स्वागत किया। इस दौरान अनेक स्थानों पर जाट को नागरिकों और भाजपाइयों ने फूलों की मालाओं से लादकर मोदी के समर्थन में नारे भी लगाए। लोकसभा चुनाव में बीजेपी और कांग्रेस का एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर अब चरम पर पहुंच चुका है। कांग्रेस के पूर्व मंत्री ललित भाटी ने शुक्रवार को एक प्रेस वार्ता आयोजित कर राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगाया। भाटी ने जिला निर्वाचन अधिकारी भवानी सिंह देथा को इसकी लिखित शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की है। भाटी ने बताया कि गुरुवार को सावर में मुख्यमंत्री राजे की चुनावी आमसभा आयोजित की गई थी। वह एक सरकारी स्कूल में स्कूल समय के दौरान आयोजित की गई थी, जो कि निर्वाचन आयोग के नियमों के विरुद्ध है।
आचार संहिता का उल्लंघन जानबूझ करके जिस तरीके से करा जा रहा है और उससे चुनाव को प्रभावित करने की जो कोशिश की जा रही है, पहला उदाहरण आपको बताते हैं कि कल जो सावर के अंदर मीटिंग ली माननीय मुख्यमंत्री महोदया ने, इस चलते हुए स्कूली समय के समय किसी भी प्रकार की चुनावी सभाओं को या अन्य कोई कार्यक्रम जो चुनाव से संबंधित हो, उसकी सूचना भले ही दी गई हो, मगर उसकी परमिशन देने के लिए कोई स्पष्ट निर्देश नहीं है। स्कूल का समय था आठ बजे से सात बजे से, और जो मीटिंग रखी गई वहाँ पे वो सुबह के समय थी। बच्चों का अध्यापन कार्य बिल्कुल डिस्टर्ब हुआ। एक दिन पहले रात से ही भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने स्कूल के ऊपर कब्जा करा और वहाँ से सीधे सीधे भाजपा के समर्थन के अंदर वोट मांगने का काम मुख्यमंत्री जी ने करा। तो ये सीधे आचार संहिता का उल्लंघन है।
भाटी ने यह भी आरोप लगाया कि स्वीप कमेटी अध्यक्ष लालाराम गुगरवाल भाजपा का वोट बैंक बढ़ाने के लिए आरएसएस की मानसिकता वाले कर्मचारियों की ड्यूटी अल्पसंख्यक और एससी एसटी इलाकों में लगा रहे हैं ताकि वह भाजपा को लाभ पहुंचा सकें। भाटी ने राजे पर यह भी आरोप लगाया कि वह झूठे तथ्य पेश कर जनता को भ्रमित कर रही हैं। गुरुवार को चुनावी सभा के दौरान राजे ने पायलट पर निशाना साधते हुए कहा था कि पायलट ने पिछले पांच साल में कोई भी इंस्टीट्यूट और कॉलेज नहीं खोले। इसके जवाब में भाटी ने बांद्रा सींदरी में सेंट्रल यूनिवर्सिटी का उदाहरण देकर बताया कि पिछले साल यूनिवर्सिटी के एनुअल फंक्शन में महामहिम राष्ट्रपति ने पास आउट विद्यार्थियों को डिग्री देकर सम्मानित किया था।
वो बात कर रहे हैं कि जो मतदान दलों का गठन किया जा रहा है और उस पर जिस अधिकारी श्री लालाराम गुग्गरवाल को लगा रखा है, उनका काम करने का तरीका पूर्णतः संदिग्ध है, ये हम बात कर रहे हैं। वो मतदान टोलियां इस तरीके से गठित कर रहे हैं और इस बात का ध्यान रख रहे हैं कि जहां जहां पर मुस्लिम बहुल इलाके हैं, जहां जहां पर अनुसूचित जाति बहुल इलाके हैं, उन मतदान केंद्रों पर वो एक जाति विशेष, एक वर्ग विशेष के लोगों को और जो आरएसएस के समर्थक मानसिकता वाले अधिकारी और कर्मचारी हैं, वो उन मतदान दलों के ऊपर ड्यूटी के अंदर लगें, उनका सिलेक्शन टोली के अंदर हो, इस तरीके की कार्रवाई उनके द्वारा की जा रही है। हमारा ये कर रहे हैं कि मतदान निष्पक्ष हो हर बूथ के ऊपर, उसमें किसी तरीके की भी कोई पक्षपातपूर्ण कार्रवाई नहीं हो, ये मांग करना कोई गलत बात नहीं है। और इस तरीके से उस अधिकारी पर हमें संदेह है, हमने आपके सामने बात की है, ये बात हमने निर्वाचन अधिकारी को से भी की है।